नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि पेशाब की थैली के अंदर जब सूजन आ जाती है तो कैसे हम उसका इलाज कर सकते हैं, कौन सी दवाई ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूज़ की जाती है, तो कैसे हम उसका प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, फिर ये प्रॉब्लम के सिम्टम्स वगैरह क्या होते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि पेशाब के थैली के अंदर काफ़ी ज़्यादा आपको दर्द होता है, तो ये प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे हम कर सकते हैं, कैसे ये कंडीशन को हम प्रॉपर ट्रीट कर सकते हैं, तो डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर में और सीखते हैं अलग अलग टॉपिक्स को। जैसे कि सबसे पहले हम कवर करेंगे कि बेसिक क्या है ये प्रॉब्लम का, सेकंड हम समझेंगे कि सिम्टम्स वगैरह क्या डेवलप होते हैं, कोजेज यानी कि रीजंस वगैरह क्या है, डायग्नोसिस कैसे हो सकता है, ट्रीटमेंट के क्या अलग अलग ऑप्शंस अवेलेबल है और कौन सी दवाइयाँ यूज होती है ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो डिटेल में सीखते हैं आज के लेक्चर में। तो ऐसे ही समझो कि आपको सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं कि पेशाब की थैली के अंदर सूजन आती है तो कैसे हम ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले उसके बेसिक हम समझ लेते हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है वो स्पेशली आपके यूरिनरी ब्लेडर के अंदर होता है कि जिसको हम हिंदी में मूत्राशय कहते हैं या फिर पेशाब की थैली भी हम कहते हैं। और वहाँ पे क्या होता है कि सूजन हो जाती है और काफ़ी एक पेनफुल कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जिसको हम मेडिकल टर्म्स के अंदर CYSTITIS कहते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो पेशाब की थैली होती है वहाँ पे जो है वो सूजन आ जाती है और सूजन होने के कारण बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। जैसे कि उसके हम सिम्टम्स हम देखें तो सबसे पहला जो सिम्टम होता है कि पेन होता है आपके यूरिनरी ब्लेडर के अंदर, कि जो पेशाब की थैली होती है वहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है। दूसरा सिम्टम हम देखें तो जब भी आप वहाँ पे टच करते हैं या फिर वो एरिया में आप टच करते हैं तो भी आपको जो है वो दर्द महसूस होता है। तीसरा सिम्टम हम देखें तो इंटरकोर्स के दौरान भी आपको काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, उससे पहले या फिर उसके बाद भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर यूरिनेशन के दौरान आपको दर्द होता है कि जब भी आप यूरिन पास करते तो उस वक्त आपको दर्द महसूस होता है। पांचवा सिम्टम हम देखें तो जब आप यूरिनेशन करते हैं तो उस वक्त आपको जलन महसूस होती है या फिर यूरिन करने के बाद भी काफ़ी ज़्यादा आपको जो है वहाँ पे बर्निंग सेंसेशन जो है वो होने लगते हैं, कि जिसको हम कहते हैं कि पेशाब के दौरान या फिर पेशाब में जलन होती है। फिर नेक्स्ट सिम्टम हम देखें तो वो है कि आपके जो पेल्विक एरिया है या फिर जो लोअर एब्डोमेन का एरिया होता है वहाँ पे आपको जो है वो काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, अचानक से ऐसे क्रैम्प्स आते हैं दर्द के। सातवां सिम्टम होता है कि ये जो प्रॉब्लम जब होती है तो उसके कारण पेशेंट की बॉडी के अंदर जो है वो थोड़ी वीकनेस आ जाती है, जिसके कारण वो कमजोरी, थकान जैसा महसूस करता है। आठवां सिम्टम देखें तो आपको नोजिया, वॉमिटिंग जैसा फील होता है, जैसे कि आपका जी घबराता है, उल्टी हो जाएगी ऐसा आपको फील होता है।
नेक्स्ट हम देखें तो जब आप यूरिन चेक करो तो यूरिन जो है कई बार डार्क कलर का देखने को मिलता है और उसकी जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्मेल आती है, ख़राब स्मेल आती है उसमें से। फिर जब आप उसका टेस्ट कराते हो तो टेस्ट के अंदर पता चलता है कि रेड ब्लड सेल जो है वो डिटेक्ट होते हैं आपके यूरिन के अंदर। कि यहाँ पे जो आप डायग्राम के अंदर देख रहे हैं तो ये वाली साइड का जो यूरिन है वो नॉर्मल वाला यूरिन है। उसके कंपेयर में यहाँ पे आप देखो तो आरबीसी जो है वो उसके अंदर देखने को मिलते हैं जब आप टेस्ट कराते हैं। उसी तरह से नेक्स्ट यहाँ पे आप देखो तो पस में भी देखने को मिलता है कि ये वाला जो न्यू यूरिन है सैंपल वो नॉर्मल है। तो उसके कंपेयर में आप ये प्रॉब्लम में देखो तो यूरिन के अंदर जो वो पस आता है और जब आप टेस्ट कराते हैं तो पस सेल जो है वो डिटेक्ट होते हैं आपके यूरिन टेस्ट के अंदर। नेक्स्ट आपको जो वो बार बार पेशाब करने जाना पड़ता है कि मान लो कि आप अभी पेशाब करने गए तो उसके तुरंत एक घंटे बाद या फिर आधे घंटे बाद वापस आपको पेशाब करने जाना पड़ता है, तो ये एक सिम्टम यहाँ पे डेवलप होता है। और आ, कुछ लोगों के अंदर लो ग्रेड फीवर यानी कि जो फीवर होता है बॉडी टेम्परेचर बढ़ने लगता है और उसका टेम्परेचर खासकर आप चेक करो तो 37.5 डिग्री से लेकर 38.3 डिग्री जितना टेम्परेचर जो है वो दिखा सकता है। तो ये सब अलग अलग सिम्टम्स देखने को मिलते हैं ये प्रॉब्लम के अंदर। अब हमें जानना है कि ये प्रॉब्लम होता क्यों है, कि उसके रीज़न क्या है। तो सबसे पहला रीज़न ये होता है कि जो ग्रोथ होती है बैक्टीरिया की उसके कारण ये प्रॉब्लम हो सकता है कि वो आपके यूरिनरी ट्रैक के अंदर एंटर होते हैं और सबसे पहले ब्लेडर के अंदर वहाँ पे वो अपनी ग्रोथ करते हैं और जिसके कारण ये प्रॉब्लम होता है कि जिसको हम बैक्टीरियल इन्फेक्शन कहते हैं। और उसमें भी हम देखें तो सबसे ज़्यादा जो है वो जो ई कोलाई बैक्टीरिया होते हैं उनकी ग्रोथ सबसे ज़्यादा जो है वो देखने को मिलती है कि जब आप टेस्ट वगैरह कराते हैं तो तब आपको ये बैक्टीरिया वहाँ पे डिटेक्ट होते हैं। नेक्स्ट हम देखें तो कोई पर्सनल हाइजीन आप अच्छे से मेंटेन नहीं करते तो भी ये प्रॉब्लम जो वो हो सकता है। मतलब कि यूरिनेशन करने के बाद आप अच्छे से वॉश नहीं करते आपका urinary area, as well as आप अच्छे से नहाते नहीं हैं, नहाते वक्त भी आपके ऑर्गन्स अच्छे से क्लीन नहीं करते, या फिर जो हम सिंपल हम कहते हैं आप अच्छे से साफ सफाई नहीं रखते अपने शरीर की, तो भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। तीसरा कि आपने पब्लिक टॉयलेट जो है वो यूज़ किया है और काफ़ी ज़्यादा बार आपको पब्लिक टॉयलेट यूज़ करना हुआ है तो भी आपको ये CYSTITIS का प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है कि जिसको हम ब्लेडर इन्फेक्शंस भी एक तरह से कह सकते हैं। फिर पास्ट में कोई यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की आपकी हिस्ट्री रही है तो भी आगे जाके जो है वो ब्लेडर इन्फेक्शन या फिर जो हमने कहा कि पेशाब की थैली में सूजन हो जाती है, ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर आ, कोई रेडिएशन थेरापी हुई है या फिर कोई रेडिएशन ट्रीटमेंट आपने ली है पेल्विक एरिया के अंदर कि जैसे कि कोई डिटेक्शन के लिए टेस्ट किए गए हैं जैसे कि एमआरआई है, सीटी स्कैन, और वो काफ़ी ज़्यादा बार हुए हैं आपके, तो उसके कारण भी वहाँ पे जो है वो सूजन आ सकती है। फिर कैथेटर जो होता है कि स्पेशली हम सिंपल हम कहें तो जो पेशाब की नली लगाई जाती है कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि ब्लेडर के अंदर ये नली लगाई जाती है पेशाब को कलेक्ट करने के लिए, तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकता है।
फिर सातवां हम देखें तो डायबिटीज़ के जो पेशेंट होते हैं उनमें एक सिम्टम कई बार ये देखने को मिलता है कि उनको बार बार जो है वो यूरिन इन्फेक्शन होने लगता है और उसमें ये CYSTITIS भी हो सकती है जिसके अंदर ब्लेडर में सूजन आ जाती है और आपको काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस जो है वो होते हैं। फिर किडनी स्टोन के दौरान भी ये सिम्टम डेवलप होता है कि जब आपका स्टोन यूरिनरी ट्रैक में पास होता है और जब वो ब्लेडर के अंदर आता है तो ब्लेडर से आगे जब वो पास होता है तो उस वक्त जो है वो डैमेज करता है ब्लेडर को और उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। फिर अब जानना है कि हमें रीज़न कैसे हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि ये जो CYSTITIS का प्रॉब्लम है या फिर जो पेशाब की थैली के अंदर सूजन आ जाती है उसका प्रॉपर रीज़न कैसे पता चले। तो सबसे पहले पेशेंट के मेडिकल हिस्ट्री चेक करनी चाहिए जिसको हम पेशेंट काउंसलिंग करते कहते हैं। तो 10 से 15 मिनट प्रॉपर एक इफेक्टिव पेशेंट काउंसलिंग होना चाहिए कि जिससे आपको पता चले कि उसके सिम्टम्स वगैरह क्या है, रीजंस वगैरह क्या है, वो आप उसको पूछ सकते हैं, उसकी हिस्ट्री चेक कर सकते हैं। फिर फिजिकल एग्जामिनेशन यहाँ पे करना जरूरी पड़ता है कि जिससे आपको पता चले कि रीजंस क्या है इन्फेक्शन का। फिर साइन एंड सिम्टम बेस्ड भी डायग्नोसिस हो सकता है कि जब आप उसका काउंसलिंग करते हैं और उसके सिम्टम्स वगैरह पूछते हैं तो उस वक्त पता चलता है कि किस कारण से ये प्रॉब्लम हुई है। फिर ब्लड एंड यूरिन टेस्ट यहाँ पे करना कंपलसरी जरूरी पड़ता है because blood and urine test जब आप करते हैं तो उससे जो वो चेंजेस जो क्या हुए हैं वो आपको पता चलता है कि जैसे पस सेल डिटेक्ट होते हैं, आरबीसी डिटेक्ट होते हैं यूरिन के अंदर और उससे एक डायग्नोसिस होता है। फिर आगे जाके आप अल्ट्रासाउंड स्कैन भी करवा सकते हैं या फिर जो हम एक्सरे कहते हैं ब्लेडर का वो भी करा सकते हैं जिससे आपको पता चले कि वहाँ पे सूजन कितनी है और उसके अकॉर्डिंग टू मेडिकेशन जो है वो आगे दी जा सकती है। और आखिर में कौन सी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण ये प्रॉब्लम हो रही है उसको जानने के लिए यूरिन कल्चर टेस्ट यहाँ पे कराना काफ़ी ज़रूरी पड़ता है कि जिससे आपको एग्जैक्ट रीज़न पता चलता है कि कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण, कौन से बैक्टीरिया के कारण, कौन से फूड के कारण ये प्रॉब्लम हो रही है। अब आगे बात करते हैं कि ट्रीटमेंट के ऑप्शंस की कि कौन से अलग अलग ट्रीटमेंट ऑप्शंस अवेलेबल है ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए और कैसे आप उसका एक प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम ये कहेंगे कि जब भी पेशेंट को ये प्रॉब्लम होता है तो ये एक एडवाइस रहेगी कि उसको एटलीस्ट दो से तीन लीटर जितना पानी पीना चाहिए पर डे, कि जितना हो सके उतना वो पानी पिए। सेकंड हम सिम्टम यहाँ पे हम देखें प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो ट्रीटमेंट के ऑप्शन, तो उसमें कोकोनट वाटर जो है वो लेना चाहिए पेशेंट को कि हर दिन एक कोकोनट वाटर जो लेता है वो तो भी ये प्रॉब्लम के अंदर काफ़ी ज़्यादा उसको राहत मिलेगी। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे एक बनता है वो है फ्रेश क्रैनबेरी का जो जूस होता है या जिसको हम करौंदा कहते हैं हिंदी के अंदर, तो उसका जूस जो होता है वो पेशेंट ले सकता है कि जिससे उसके सिम्टम्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो राहत मिलती है।
फिर पर्सनल हाइजीन यहाँ पे रखना काफ़ी ज़रूरी है कि जिसके लिए आप कोई भी एंटीसेप्टिक फ्लूइड यूज़ कर सकते हैं नहाते वक्त और अफेक्टेड एरिया को अच्छे से आप वॉश कर सकते हैं कि जिससे इन्फेक्शन और ज़्यादा ना फैले और एक पर्सनल हाइजीन भी आपके मेंटेन रहे। नेक्स्ट अब ऑप्शन से अलग अलग मेडिसिन का कि जिसके अंदर एंटीबायोटिक सबसे ऊपर प्रायोरिटी में रहते हैं ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, तो उसको कैसे हम प्रिस्क्राइब कर सकते हैं तो वो हम जानते हैं अब डिटेल में। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शंस अच्छे से सीख लेने हैं और उसके बाद मेडिकेशन कैसे प्रिस्क्राइब की जाती है वो भी मैं आपको लास्ट में सिखाता हूँ। तो यहाँ पे अब ऑप्शन हम देखते हैं तो सबसे पहला एंटीबायोटिक में जो ऑप्शन है वो है फ्लॉक्सासिन का, कि जिसके अंदर लीवोफ्लॉक्सासिन के जब 500 मिलीग्राम के जो टैबलेट्स आते हैं वो टैबलेट पेशेंट दिन में एक या फिर दिन में दो बार ले सकता है। अगर इससे ठीक नहीं होता तो दूसरा ऑप्शन हमारे पास बनता है कॉम्बिनेशन मेडिकेशन का, जिसके अंदर लीवोफ्लॉक्सासिन के साथ ऑर्निडाजोल जो है वो कॉम्बिनेशन में है और ये जो टैबलेट एक ही बार लेनी होती है दिन में, हायर डोज में लेने से आपको कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं अलग अलग उसके साइड इफेक्ट्स। तीसरा कॉम्बिनेशन यहाँ पे एक यूज होता है ओफ्लॉक्सासिन एंड ऑर्निडाजोल का, कि इसका भी डोज सेम रहेगा कि एक टैबलेट जो है वो दिन में एक ही बार लेनी होती है। चौथा एक ऑप्शन है कॉम्बिनेशन का, वो है नॉरफ्लॉक्सासिन एंड ऑर्निडाजोल का ऑप्शन रहता है। तो ये सब फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास के एंटीबायोटिक है कि ये एक आपकी फर्स्ट चॉइस रहती है कि जब किसी को यूरिन इन्फेक्शन होता है। फिर फॉस्फोमाइसिन का पाउडर यहाँ पे दिया जाता है पेशेंट को कि ये एक सिंगल डोज थेरापी के तौर पे यूज किया जाता है कि तीन ग्राम का ये जो सचेट आता है इसको आपको पानी के अंदर अच्छे से मिक्स करके जो वो पीना होता है और एक ही बार जो उसको यूज करना होता है। नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे हम देखें तो वो है क्लेवम 625 के टैबलेट का रहता है कि जिसके अंदर मेडिकेशन रहती है एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवुलिनेट रहता है। तो ये जो टैबलेट है वो पेशेंट दिन में दो बार या फिर तीन बार जो है वो यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे यह है कि जब फ्लॉक्सासिन समझे कि असर नहीं कर रही है, उसका रेजिस्टेंस है, तो उनके लिए ये क्लेवम 625 का ऑप्शन रहता है ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। फिर इसी का इंजेक्शन या फिर आईवी थेरापी में भी अवेलेबल है, जैसे कि ऑगमेंटिन का जो इंजेक्शन है जिसके अंदर भी एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवुलिनेट है, तो इसका जो डोज रहता है आईवी के अंदर कि 0.25 से लेकर एक ग्राम जितना दिन में तीन बार जो है पेशेंट को लगाया जा सकता है हर छः या आठ घंटे पे। और आईवी में लगाया जाता है प्रॉपर डाइल्यूट करके, किसी भी आईवी फ्लूइड के अंदर डाइल्यूट करके इसको जो है वो लगाया जा सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन है कोट्राइमोक्साजोल के टैबलेट का। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, क्लोट्राइमाजोल नहीं है, ये है कोट्राइमोक्साजोल और ये डबल स्ट्रेंथ के टैबलेट है, तो ये एक ही बार लेने होते हैं दिन में। और ये भी एक अच्छा ऑप्शन रहता है यूटीआई और ये CYSTITIS को ठीक करने के लिए।
नाइन्थ ऑप्शन हम देखें तो वो है नाइट्रोफ्यूरेंटाइन का टैबलेट का। तो एक टैबलेट दिन में दो बार या फिर तीन बार जो है वो पेशेंट ले सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन है वो है सेफालोस्पोरिन क्लास के एंटीबायोटिक्स के अंदर कि जैसे सिफाड्रॉक्सिल के जो टैबलेट आते हैं, या फिर दूसरा ऑप्शन हम देखें तो सेफेक्सिम के टैबलेट के जो एक टैबलेट दिन में एक ही बार या फिर दिन में दो बार जो वो ले सकते हैं। नेक्स्ट सेफ्ट्रिएक्सोन का इंजेक्शन के जो आईवी में हम देखें तो एक या दो ग्राम जितना आईवी या फिर इंट्रामस्कुलरली पेशेंट को दिया जा सकता है हर छः या आठ घंटे पे। तो प्रॉपर ध्यान रखना है कि हाई डोज में ये डिलीवर ना हो, प्रॉपर उसके डोज के अकॉर्डिंग टू आईवी में जब दिया जाए तो डाइल्यूट किया जाता है और आईएम में जो वो डायरेक्ट लगा सकते हैं। नेक्स्ट है लेक्टागार्ड के इंजेक्शन का यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन बनता है। तो लेक्टागार्ड का हम देखें तो एक से लेकर तीन ग्राम जितना डोज रहता है हर बारह घंटे पे आईएम या फिर आईवी दोनों तरीके से ये यूज़ किया जा सकता है। पर आईवी में जब भी यूज़ होता तब ध्यान ये रखना है कि प्रॉपर उसको डाइल्यूट करना जरूरी बनता है। नेक्स्ट ऑप्शन हम देखें तो एंटीबायोटिक्स के बाद है वो है एंटी फंगल मेडिकेशन का, कि यहाँ पे एंटी फंगल भी कई बार देना जरूरी पड़ता है। तो फ्लूकोनाजोल के सिंगल डोज थेरेपी दी जा सकती है जिसके अंदर एक टैबलेट पर वीक का ये जो ट्रीटमेंट रहता है फ्लूकोनाजोल 150 मिलीग्राम के अंदर, तो ये एक ऑप्शन रहता है। और ये समझो कि सूट नहीं हो रही तो सेकंड इट्राकोनाजोल भी यूज़ की जा सकती है कि जिसका डोज रहता है एक कैप्सूल पर डे ली जाती है और कोर्स ड्यूरेशन रहेगा सात दिन का। नेक्स्ट है कि जो सिम्टम यहाँ पे एक डेवलप होता है कि पेशेंट को बार बार पेशाब करने के लिए जाना पड़ता है, तो ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूरिकाइंड के जिसको फ्लेवोक्सेट है उसके अंदर सॉल्ट कंटेंट ये प्रिस्क्राइब करना काफ़ी ज़रूरी बनता है। बिकॉज क्या होता है कि पेशेंट को बार बार पेशाब करने जाना पड़ता है और उसके कारण काफ़ी वो अनकंफर्टेबल फील करता है, तो उस वक्त ये मेडिकेशन उसको काफ़ी हेल्प करती है। तो ये एक टैबलेट दिन में दो बार या फिर तीन बार जो है वो ली जा सकती है। नेक्स्ट ऑप्शन है लुलिकोनाजोल के क्रीम का ऑप्शन बनता है कि एक एंटी फंगल क्रीम है और ये भी वहाँ पे आप लगा सकते हैं अफेक्टेड एरिया के अंदर कि जिससे ये सिम्टम्स में से आपको काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिले। और नेक्स्ट अब यहाँ पे हम देखिए तो ये कंपलसरी एक बनता है अल्कलाइजर के जो सॉल्यूशंस होते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं अल्कासोल करके देख रहे हैं कि जिसके डाइसोडियम हाइड्रोजन साइट्रेट का सॉल्यूशन रहता है। तो ये पाँच एम एल जो वो दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार जो वो पेशेंट ले सकता है। अगर इससे ठीक नहीं हो रहा तो उस एक और ऑप्शन बनता है और चरक फार्मा का एक है अल्क फाइव सिरप करके आती है, तो ये भी पेशेंट ले सकता है कि अगर आपको अल्कासोल सूट नहीं होता। और इसके भी एक और ऑप्शन है वो है हिमालय का रीनल का सिरप करके आता है। तो ये तीन में से कोई भी एक जो वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं और ये पाँच एम एल दिन में दो या फिर तीन बार यूज़ की जा सकती है।
अब क्रीम के ऑप्शन में हम देखें तो जो लुलिकोनाजोल का मैंने आपको एक ऑप्शन बताया तो उसके ऑप्शन में ये वी जेल जो है वो काफ़ी अच्छी रह सकती है बिकॉज इससे जो सिम्टम्स है कि समझे कि आपको बर्निंग वगैरह हो रही है, वहाँ पे जलन हो रही है और काफ़ी अनकंफर्टेबल फील हो रहा है तो ये आप अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो है वो दिन में दो या तीन बार जो है वो पेशेंट लगा सकता है। फिर नेक्स्ट हम बात करें होम्योपैथिक ड्रॉप्स की, तो यहाँ पे एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं आप कि एस बी एल के ड्रॉप्स नंबर जो थ्री आते हैं वो स्पेशली UTI के जो अलग अलग सिम्टम्स होते हैं उसको ठीक करने के लिए यूज़ किए जा सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए ड्रॉप्स यूज़ कर सकते हैं और 10 से जितने 15 ड्रॉप्स जो वो दिन में तीन बार पेशेंट ले सकता है। और ये ड्रॉप स्पेशली आपको पानी के अंदर डाइल्यूट करके लेना होता है कि एक कप जितना पानी लेना होता है और उसके अंदर मिक्स करके ये ड्रॉप्स यूज़ कर सकते हैं। और अगर किडनी स्टोन के कारण ये प्रॉब्लम हो रही है तो उसके अंदर ये काफ़ी अच्छे ड्रॉप्स आते हैं क्लियर स्टोन ड्रॉप्स करके एस बी एल के, तो ये भी सेम तरीके से लेना होता है 10 से 15 ड्रॉप्स दिन में तीन बार एक कप जितने पानी के अंदर। तो अब जान ले कि कैसे ये मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब की जाती है। तो सबसे पहले क्या किया जाता है कि कोई भी एक एंटीबायोटिक दी जाती है, कि जैसे हमने अलग अलग ऑप्शंस देखे एंटीबायोटिक में, तो इसमें से कोई भी एक एंटीबायोटिक सिंगल या फिर कॉम्बिनेशन वाली प्रिस्क्राइब की जा सकती है। सेकंड सिंगल डोज दिया जा सकता है एंटी फंगल का। फिर तीसरा ऑप्शन है यहाँ पे आ, कोई भी एक अल्कलाइजर आपको यहाँ पे प्रिस्क्राइब करना जरूरी बनता है कि जिससे जो सिम्टम्स है उसको हम कंट्रोल कर सकें। फिर फ्लेवोक्सेट के टैबलेट भी प्रिस्क्राइब करना जरूरी बनता है। कोई भी एक जेल यहाँ पे प्रिस्क्राइब करे। एंटासिड मेडिकेशन, बिकॉज ये जो एंटीबायोटिक ली जाती है जिससे एसिडिटी का प्रॉब्लम हो सकता है, तो ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एंटासिड भी साथ में प्रिस्क्रिप्शन में ऐड किया जा सकता है। और अगर पेशेंट को फीवर वगैरह होता है तो उसके लिए सिंपल पैरासीटामोल दे जी सक, दे जी सक, हम दे सकते हैं। और नेक्स्ट है होम्योपैथिक के जो ड्रॉप्स आते हैं कि जो हमने डिस्कस किए, तो इस तरह से प्रॉपर मेडिकेशंस को जो है वो प्रिस्क्राइब की जा सकती है। तो ये जो लेक्चर है उसको ज़रूर से आप अलग अलग व्हाट्सएप ग्रुप्स वगैरह में शेयर करें और हम जो भी आपके कोई डिमांड वगैरह है वीडियोस बनाने के, उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स के अंदर। तो ऐसे डिटेल में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.